बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रीवियसली मैंने आपको इंट्रोडक्शन बताया था कंसाइनमेंट अकाउंट का। आज हम कंसाइनमेंट अकाउंट के प्रॉब्लम्स के साथ हैं। आज हम कंसाइनमेंट अकाउंट के प्रॉब्लम करेंगे, वन टू थ्री अभी करेंगे हम, उसके बाद हम नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ आएंगे। जी हम चलते हैं प्रॉब्लम नंबर वन की तरफ। प्रॉब्लम नंबर वन में देखें, इसको रीड आउट करते हैं। कह रहे हैं जी Mufti radio house of Faisalabad consign 100 radios to Karim and Company of Lahore, invoice at rupees 150 each. Mufti radio house consign भेज रहा है तो ये कौन होगा? ये हमारा कंसाइनर होगा। करीम एंड कंपनी को भेज रहा है तो ये हमारी कंसाइनी होगी कंपनी। हंड्रेड रेडियो है, एक रेडियो कितने का है? वन फिफ्टी का। एंट्री इसकी है consignment to goods sent on consignment. ये मैंने आपको इंट्रोडक्शन टू कंसाइनमेंट अकाउंट वाले लेक्चर में बता दी थी एंट्रीज, तो आपने लर्न कर ली होंगी अब तक। The incurred expense amounting rupees three hundred on freight and packing, और कंसाइनर का जो चीज़ों के ऊपर ख़र्चा हुआ है वो है थ्री हंड्रेड, तो साथ ही आप कंसाइनमेंट टू कैश इसकी एंट्री कर देंगे जी। इसके बाद कह रहे हैं consignee is entitled to commission at ten percent of gross sale proceed. Total sale के ऊपर हमने टेन परसेंट कमीशन देना है, तो हम देखेंगे पहले हमने सेल कितने की की है, उसके बाद हम कमीशन की एंट्री करेंगे। They incurred rupees eleven fifty as all inclusive expense and also sent a draft of rupees ten thousand as an advance to the consignor. जी कहते हैं चीज़ों के ऊपर जो खर्चा आया वो तमाम का तमाम इलेवन फिफ्टी और टेन थाउजेंड इसने एडवांस के तौर पे डिमांड ड्राफ्ट भेजा है। जी जब ड्राफ्ट भेजा है तो कैश नहीं आएगा, फिर क्या आएगा? फिर बैंक आएगा। अब आप इसकी एंट्री करेंगे bank account to consignee ten thousand, ठीक है। अब देखेंगे हम सेल कितनी है, टू हंड्रेड। कहते हैं जी Karim and company sold all the radio radios at rupees two hundred each. Two hundred each में उसने आपकी चीज़ें सेल कर दी हैं। टू हंड्रेड टोटल आपके रेडियो थे, टू हंड्रेड ईच। It's mean के उसने आपकी जो सेल है वो कितने में कर दी, ट्वेंटी थाउजेंड में, ठीक है। ट्वेंटी थाउजेंड का आपने उसको कमीशन कितना देना है, टेन परसेंट। जी पहले एक, आप कंसाइनी एक्सपेंस की एंट्री कर लें जी। इसके बाद आपने कमीशन देना है ट्वेंटी थाउजेंड का टेन परसेंट, वो आप कैसे लेते हैं, twenty thousand into ten divided by hundred, तो ये टू थाउजेंड आ जाएगा। टू थाउजेंड हमने उसकी कमीशन की एंट्री कर ली।
इसके बाद हम देखेंगे कि हमें प्रॉफिट हुआ या लॉस, ये जो हमने सेल की है। तो इसके लिए हम बनाते हैं कंसाइनमेंट अकाउंट, उससे हमें पता चलता है हमने हमें प्रॉफिट हुआ या लॉस। तो सबसे पहले आप देखें फर्स्ट एंट्री जो है आपकी, उसमें कंसाइनमेंट अकाउंट आपका डेबिट हो रहा है। ये फर्स्ट एंट्री है। कंसाइनमेंट अकाउंट क्या हो रहा है? डेबिट हो रहा है। किसकी वजह से डेबिट हो रहा है? गुड्स सेंड ऑन कंसाइनमेंट की वजह से। सेकंड एंट्री में कंसाइनमेंट अकाउंट डेबिट हो रहा है, किसकी वजह से हो रहा है? कैश की वजह से। जी के जहन में रखें, ये हमारे लेजर में पोस्ट होंगे। गुड्स हमने कितने की सेंड की थी? फिफ्टीन थाउजेंड की। कंसाइनर एक्सपेंस कितना आया? थ्री हंड्रेड। कंसाइनी एक्सपेंस कितना आया? इलेवन फिफ्टी। कंसाइनी को कमीशन कितना पे किया? टू थाउजेंड। ये चारों के चारों एक्सपेंसेस हैं हमारी कंसाइनमेंट के ऊपर। जी हमारी कंसाइनमेंट जो है वो इसने सेल कितने की कर दी? ट्वेंटी थाउजेंड की। अच्छा जी, ट्वेंटी थाउजेंड की हमारी कंसाइनमेंट थी जो सेल की इसने फिफ्टीन थाउजेंड की थी, जो ट्वेंटी थाउजेंड में सेल की। अब आप ट्वेंटी थाउजेंड में से जब ये सारे के सारे एक्सपेंसेस माइनस कर देंगे तो माइनस करने के बाद हमारे पास जो रिमेनिंग है वो है बचता फिफ्टीन फिफ्टी। ये फिफ्टीन फिफ्टी हमारा क्या है? ये फिफ्टीन फिफ्टी हमारा प्रॉफिट है, जिसको हम प्रॉफिट की एंट्री में मेंशन करेंगे फिफ्टीन फिफ्टी और फिफ्टीन फिफ्टी। नेक्स्ट है, वो कहते हैं कि जी अकाउंट चेक उसने भेजा है रिमेनिंग अमाउंट का। ये एंट्री क्या बताती है हमें कि कंसाइनी ने हमारे कितने पैसे देने हैं। अब देखें, अब हमने बनाना है कंसाइनी अकाउंट। जैसे पहले हम देखते थे कंसाइनमेंट यहाँ डेबिट हो रहा है, वो हम डेबिट साइड में लिख देते थे, यहाँ क्रेडिट हो रहा है उसको क्रेडिट में। तो इधर कंसाइनी हमारा सेल के लिए डेबिट हो रहा है ट्वेंटी थाउजेंड से, बाय कैश नहीं, यहाँ पर हमारा बाय बैंक आएगा क्योंकि एडवांस उसने भेजा है डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू। जी टेन थाउजेंड उसने एडवांस भेजा, उसका उस उन गुड्स के ऊपर जो एक्सपेंस आया वो था इलेवन फिफ्टी। कंसाइनी ने कमीशन कितना काटना है? टू थाउजेंड। मीन कंसाइनी के पास बीस हज़ार है हमारा, उसने दस हज़ार जो एडवांस दिया वो भी काट लेना है, इलेवन फिफ्टी रुपीज़ अपना एक्सपेंस भी काट लेने, टू थाउजेंड अपना कमीशन भी काट लेना है, तो remaining six thousand eight hundred and fifty rupees आते हैं, वो कंसाइनी ने आपको भेजने हैं। तो वो कहता है कि अकाउंट सेल मीन सेल जितने की चीज़ें की हैं उसके साथ उसने आपको चेक भी सेंड किया है रिमेनिंग अमाउंट का। तो ये रिमेनिंग अमाउंट कितनी है? ये जो हमने कंसाइनी अकाउंट से निकाली है six thousand eight hundred and fifty rupees. किसकी हेल्प से हमें पता चला कि ये अमाउंट भेजनी? कंसाइनी अकाउंट की हेल्प से। जी लास्ट वाली एंट्री है कि जो हमारी चीज़ें हैं वो हमने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को ट्रांसफ़र करनी होती है। इसमें हमेशा कॉस्ट बेस पे एंट्री की जाती है। हमारी जो चीज़ें हैं एट कॉस्ट कितने की थी? फिफ्टीन थाउजेंड की। फर्स्ट एंट्री में जो हमने वैल्यू लिखी है।
तो यहाँ पर भी हम वही वैल्यू लिखेंगे फिफ्टीन थाउजेंड। ठीक है, ये हमारा प्रॉब्लम नंबर वन था। अब हम चलते हैं प्रॉब्लम नंबर टू की तरफ। जी कह रहा हूँ thirtieth thirty first March Nasir and company send to Nafees and company. Nasir and company send to Nasir and company ने सेंड की है नफीस एंड कंपनी को। तो नासिर एंड कंपनी क्या होगा? कंसाइनर। नफीस एंड कंपनी जिसने रिसीव करनी वो क्या होगा? Consignee. Fifty chest of tea at rupees five thousand per chest. Fifty chest है चाय के, पाँच हज़ार का एक चेस्ट है, तो फिफ्टी को अगर आप फाइव थाउजेंड के साथ मल्टीप्लाई कर लेना तो ये कितना बनता है? ये बनता है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का कंसाइनमेंट का हमारा माल था जो हमने उसको भेजा है जी। उसके बाद कह रहे हैं पेइंग फिफ्टीन हंड्रेड फॉर फ्रेट, इसके लिए पंद्रह हज़ार किराया लगा। मीन जिस गाड़ी में बुक करवा के भेजा तो उसने पंद्रह हज़ार रुपये लिए। ऑन जून थर्टीएस्ट, मार्च में भेजा तो तीस जून को Nasir receive an account sale dated eighteen June. अच्छा जी, उसने अकाउंट सेल रिसीव की है showing that all the chest have been sold for a sum of rupees four lakh. उसने सारे के सारे चेस्ट सेल कर दिए, कितने में सेल किए हैं? फोर लाख में। तो आप यहाँ पर सेल की एंट्री कर देंगे। सारे के सारे चेस्ट आपके सेल हो गए, कितने में सेल हुए हैं? फोर लाख में। And that the following expense have been incurred in this regard. ये एक्सपेंस उसने किए सेल करने के लिए प्रोडक्ट्स को। Carriage twenty thousand, storage four thousand, delivery charges two thousand. इन तीनों को अगर हम ऐड करें तो ये टोटल जो एक्सपेंस है कितना बनता है? ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड बनता है। ठीक है, ये टोटल एक्सपेंस कितना बनता है? ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। उन सारे एक्सपेंसेस को ऐड करने के बाद जी। इसके बाद क्वेश्चन में क्या बताया? Consignee is entitled to commission of five percent and two percent for del credit commission. पाँच परसेंट उसको ऑर्डिनरी कमीशन देना है आम कमीशन सेल के ऊपर, टू परसेंट उसको डेल क्रेडिट कमीशन देना है, ये भी टोटल सेल के ऊपर दिया जाता है। डेल क्रेडिट मैंने आपको बताया था क्या होता है, ये बैड डेट्स के अगेंस्ट कमीशन होता है। कंसाइनी जिनको उधार पे माल सेल करता है उनकी वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है कि वो अमाउंट कवर करके देगा, अगर वो रिकवर नहीं भी, अगर वो अमाउंट नहीं भी देते जिनको सेल किया है तो कंसाइनी उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। इसके लिए उसको एक्स्ट्रा कमीशन पे किया जाता है जिसको हम डेल क्रेडिट कमीशन कहते हैं। तो यहाँ पे हम चार लाख का कितना परसेंट कमीशन लेंगे? सेवन परसेंट। सेवन परसेंट कैसे आया? फाइव था, फाइव प्लस टू परसेंट, दोनों को ऐड करके सेवन परसेंट आया। रिक्वायर्ड कहता है जी pass journal entries and prepare necessary account in books of Nasir. तो ये हम मैं जस्ट कंसाइनर की बुक में एंट्री करती हूँ क्योंकि तमाम जो उसने नेसेसरी अकाउंट्स का है वो सिर्फ कंसाइनर की बुक से ही बनते हैं। कंसाइनमेंट अकाउंट भी कंसाइनर की बुक से बनता है, कंसाइनी अकाउंट भी इसी की बुक से बनता है।
तो ये नेसेसरी अकाउंट है हमारे, तो ये आपकी कंसाइनर की बुक से बनते हैं जी। अब हम सेवन परसेंट लेते हैं कमीशन, फोर लाख का seven percent, four lakh multiply by seven divided by hundred, तो ये कितना आ जाएगा आपके पास, ये आपके पास आ जाएगा ट्वेंटी एट थाउजेंड। अब आपने देखना बेटा कि आपको प्रॉफिट हुआ है या लॉस, तो उसके लिए आप कंसाइनी अकाउंट में आएंगे। सबसे फर्स्ट एंट्री में यहाँ पे आप टोटल सेल मेंशन करेंगे कितने की है, फोर लाख की। आपने उसको कितने का स्टॉक भेजा था, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का। अच्छा जी, उसका एक्सपेंस कितना आया था कंसाइनर का, वो फिफ्टीन थाउजेंड था। कंसाइनी ने कितना एक्सपेंस किया था, वो ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड था। और कमीशन कितना उसने रिसीव किया, वो है ट्वेंटी एट थाउजेंड। तो अब आप फोर लाख में से फोर लाख में से जब ये सारी वैल्यूज़ को माइनस करते हैं तो जो हमारे पास रिमेनिंग वैल्यू आएगी वो है एटी वन थाउजेंड। तो हमें कितना प्रॉफिट हुआ, हमें एटी वन थाउजेंड का प्रॉफिट हुआ ये। इसके बाद अब हम कंसाइनी अकाउंट बनाएंगे तो उसकी हेल्प से देखेंगे कि हमें कितनी अमाउंट अभी रिसीव करनी है। सेल कितने की थी, फोर लाख की, इसमें एडवांस नहीं था तो हम एडवांस नहीं लिखेंगे। Twenty six thousand consignee expense जो कंसाइनी ने खर्चा किया, अट्ठाईस हज़ार कमीशन। अब आप चार लाख में से ये दोनों वैल्यूज़ को माइनस करें तो जो रिमेनिंग आता है वो है three lakh forty six thousand. ये कंसाइनी ने अब कंसाइनर को पे करना है। मीन टू से जो उसके पास टोटल पैसे होते हैं सेल करके, उसमें से वो अपने एक्सपेंसेस भी माइनस कर लेता है, कमीशन भी, और अगर एडवांस पे किया हो तो वो भी वो काट के बकाया रकम जो है वो भेज देता है कंसाइनर को। तो ये आ गया three lakh forty six thousand, three lakh forty six thousand. First entry जो है आपकी वो लास्ट एंट्री जो है आपकी वो फर्स्ट एंट्री वाली अमाउंट से ही होती है, कॉस्ट पे जितने की आपने उनको चीज़ें भेजी हुई होती हैं, ठीक है। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। On 1st April 2004, Messrs Pakpur China Limited consigned 20 crates of crockery in Zahid Sons of Faisalabad. Ji 20 crates भेजें, एक क्रेट कितने का है? अच्छा ये नहीं अभी बताया। आ, इसमें पाकपुर चाइना लिमिटेड कंसाइनर है, जाहिद सन्स कंसाइनी है। Consigning company paid rupees fifteen hundred as truck charges, rupees two fifty for packing and rupees one fifty for loading and unloading. Consigning company कौन है? कंसाइनर ने मीन ये एक्सपेंस किया जिस भेजने वाली कंपनी स्टॉक। पंद्रह सौ ट्रक के चार्जेस, टू फिफ्टी पैकिंग के और वन फिफ्टी लोडिंग के, इन तीनों को ऐड करके नाइनटीन हंड्रेड आता है, तो उन्नीस सौ रुपया टोटल कंसाइनर एक्सपेंस है।
The cost of consigned goods was rupees fifteen hundred per crate, पंद्रह सौ का एक क्रेट है, ठीक है। कॉस्ट आ गई हमारे पास। अब हम क्या करेंगे, ट्वेंटी इंटू फिफ्टीन हंड्रेड, तो हमारे पास ये क्रेट की वैल्यू आ गई। टोटल ट्वेंटी क्रेट्स की कितनी वैल्यू आ गई है ये थर्टी थाउजेंड, ठीक है। और इसके बाद इसके एक्सपेंसेस हैं टू फिफ्टी, वन फिफ्टी और फिफ्टीन हंड्रेड। जी ये एक्सपेंसेस कितने बनते हैं इन तीनों को ऐड करके, ये बनते हैं नाइनटीन हंड्रेड। इसके बाद वो कह रहा है कि ऑन रिसीप्ट इन फैसलाबाद, फैसलाबाद में जब ये स्टॉक पहुंचा जाहिद सर ने ये फॉलोइंग एक्सपेंस की, इन चारों को आप ऐड करेंगे तो ये कंसाइनी एक्सपेंस है। The rate of commission settled between the parties, ten percent sale का कमीशन देना है, ठीक है जी। All the crates were sold by ten June two thousand four at rupees twenty one hundred per crate. तमाम के तमाम क्रेट जो हैं वो सेल हो गए और उसने ट्वेंटी वन हंड्रेड का एक क्रेट सेल किया है। ट्वेंटी क्रेट्स थे, multiply by twenty one hundred, it's mean के उसने आपका तीस हज़ार का स्टॉक कितने में सेल कर दिया, फोर्टी टू थाउजेंड में। और इसको सेल करने पे जो एक्सपेंस आया वो ये फोर वैल्यूज़ हैं, इनको आपने ऐड करके लिखना है और इनको ऐड करके आपके पास आता है thousand eighty eight, thousand eighty eight, ठीक है। इसके बाद आपने कमीशन देना है फोर्टी टू थाउजेंड का, आप टेन परसेंट ले लें, वो कितना आता है फोर्टी टू हंड्रेड। फोर्टी टू का टेन परसेंट आपके पास कितना आएगा फोर्टी टू हंड्रेड। इसके बाद हम कंसाइनमेंट अकाउंट बनाएंगे, उसकी हेल्प से हमें पता चलेगा कि हमें प्रॉफिट हुआ है या लॉस है। जी हमें सेल कितने की करके दी है इसने, फोर्टी टू थाउजेंड की, ठीक है। और था हमारा स्टॉक कितने का, थर्टी थाउजेंड का। कंसाइनी ने कितने एक्सपेंस किए हैं, नाइनटीन हंड्रेड, कंसाइनर ने नाइनटीन हंड्रेड, कंसाइनी ने वन थाउजेंड एटी एट, कमीशन कितना लिया है फोर्टी टू हंड्रेड। अब हम जब फोर्टी टू थाउजेंड में से ये सारी वैल्यूज़ को माइनस करेंगे, रिमेनिंग हमारे पास बच जाता है four thousand eight hundred and twelve rupees. ये हमारा क्या है, ये प्रॉफिट हुआ है four thousand eight hundred and twelve rupees, ठीक हो गया। अब हम आते हैं कंसाइनी अकाउंट की तरफ के कंसाइनी ने हमें कितनी अमाउंट भेजी है। इस क्वेश्चन में भी एडवांस नहीं था। देखें जी उसने सेल कितने की की, फोर्टी टू थाउजेंड की। फर्स्ट कंसाइनी एक्सपेंस लिख लें आप, सेकेंडली उसका कमीशन चार्ज कर लें। अब आप फोर्टी टू थाउजेंड में से जब ये दोनों वैल्यूज़ को माइनस करेंगे तो आपके पास बचेगा थर्टी एट, नहीं फोर्टी टू थाउजेंड Minus thousand eighty eight minus forty two hundred, ये आपके पास आएगा thirty six thousand seven hundred and twelve rupees. ठीक है, अब आप इसकी वैल्यू लिखेंगे जी। फर्स्ट एंट्री आपकी क्लोजिंग, लास्ट एंट्री आपकी क्लोजिंग एंट्री है, इसमें आप कौन सी वैल्यू लिखेंगे? आप फर्स्ट वाली वैल्यू लिखेंगे। आपने बीस थे आपके पास क्रेट क्रॉकरी के और आपने एक जो है वो फिफ्टीन हंड्रेड, फिफ्टीन हंड्रेड का आपका एक क्रेट था, तो यहाँ पर भी आपका थर्टी थाउजेंड आ गया। ठीक है, ये हमारे आज के प्रॉब्लम थे। नेक्स्ट हम नेक्स्ट प्रॉब्लम्स के साथ आएंगे। तो इन प्रॉब्लम्स को करने के लिए आपको जनरल एंट्रीज पे कमांड होनी चाहिए, देन आप ये प्रॉब्लम कर सकते हैं। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।